अस्सलामु आलेकुम दिस इस शाज़ेव और यूर वाचिंग जेबी टेग तो फाइनली रेडवी ने लाउंच कर दिये है रेडवी नोट 9S को जिसका जो लाउंच इवन्ट था वो कल था साथ चार बजे के करीब और यहां पे सिर्फ एक ही पॉन्ट लाउंच किया गया है जो कि रेडवी नोट 9S है और उसका हमें एक ही विरेंट देखने को मिलता है जो कि 6GB RAM के साथ है और 108GB Storage के साथ हमें देखने को मिलता है इसकी प्राइस की बात करें तो इसकी जो प्राइस रखी गई है वो 39,999 रखी गई है यानि कि 40,000 का बजट इसके अंदर रखा गया है तो आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे क्या यह इस प्राइस टाय को जिस्टिफाइ करता है देखेंगे कि इसके अंदर में क्या क्या स्प्रेसिफिकेशन मिलती है और आपको यह मुवाल पून लेना चाहिए या नहीं और मैं आपने दूगा एन में ओपीनियन् दरूर देखेगा तो करते हैं आज की वीडियो स्टार्ट तो यहां पे हम बात करें सबसे पहले इसके डिजाइन की तो इसके डिजाइन हमें काफी फीचुरिस्टिक लगता है फ्रंट साइट की बात करें तो फ्रंट साइट पा हमें एक पंच होल देखने को मिलेगा और पर उसी रेक्टैंगल के अंदर हमें इसकी एल डिधी फ्लैश है वो देखने को मिलेगी इस मोबाइल फून के रैड साइड की पा ते हमें वाल्यूम लॉकर की हिस्ट देखने को मिलेंगे और उसके निचे हमें इसका जो पावर बटन है वो देखने को मिलता है अब यहां पर हमें एक इसके अंदर IR Blaster देखने को मिलता है, जो के हमें सारे ही Xiaomi या Redmi के स्मार्टफून में देखने को मिलेगा, और यहां पर बात करें उसके साथ हमें एक secondary microphone देखने को मिलेगा, बात कर लिजा यहां पर मुवाल फोन की नीचे वाले side की, तो design वाली side से हमें जे मुवाल फोन काफी एक अच्छा देखने को मिलता है, तो अब यहां पर बात करें इसके display की, तो इसके अंदर हमें एक display देखने को मिलेगा, वो हमें 6.67 इंचिस का एक display देखने को मिलता है, यहां पर हमें एक IPS LCD देखने को मिलती है, अगर यहां पर Super AMOLED दे दे जाता, तो यह अपने price point के साफ से एक best option हमें देखने को मिलता, लेकिन फिर भी यहां पर हम discuss करते हैं बागि specifications, यहां पर resolution की बात करें तो इसके अंदर हमें full HD plus resolution देखने को मिलेगी, यानि कि 1080 x 2400 pixels की, तो resolution वाली side से भी हमें यह काफी अच्छा देखने को मिलता है, तो यहां पर display वाली side से हमें यह बिल्कुर ठीकी देखने को मिलता है, ना आप इसको इतना बुरा कह सकते हैं, ना इतना अच्छा, यहां पर हमें जो average किसम का जो display है वो देखने को मिलेगा, तो अब यहां पर बात पर हमें इसके internals की, तो यहां पर जो variant है वो तो मैं आपको बता दिया है, कि इसके अंदर 6GB RAM और 168GB का एक ही देखने को मिलता है, यहां पर इसके प्रोसेसर की बात रहा है, तो इसके अंदर हमें प्रोसेसर देखने को मिलेगा, और यह एक गेमिंग प्रोसेसर हमें देखने को मिलता है, अब इसकी जो प्रफॉर्मेंस है, जो Snapdragon 730G है, उससे हमें slightly better देखने को मिलेगी, आप इतना जादे बैटर नहीं करते हैं, लेकिन कुछ हमें better देखने को मिलेगा, और यहां पर GPU के बात रहा है, तो GPU के अंदर हमें Arduino 618 देखने को मिलता है, तो यहां पर आपको जो performance है, वह हमें काफी जादा देखने को मिलेगी, इसके उपर आप जो heavy games हैं, जैसे के PUBG, Call of Duty, एश्वार 9, आप यह easily high settings पर run कर सकते हैं, और day-to-day usage के अंदर भी हमें यह काफी अच्छा देखने को मिलेगा, बैटरी वाली साइट से भी हमें यह काफी efficient देखने को मिलेगा, अब बैटरी की बात हो रही है, तो यहाँ पर बैटरी की बात करने तो इसके अंदर हमें 5020 mAh की बड़ी बैटरी देखने को मिलेगी, इसके साथ साथ हमें 18W की जो sport है, fast charging की वो भी देखने को मिलती है, अब यहाँ पर charger की बात करने तो out of the box इसके अंदर हमें 22.2 का जो fast charger है, वो देखने को मिलता है, तो बैटरी वाली साथ से भी हमें कोई problem नहीं है, लेकिन अगर यहाँ पर fast charging 30W की रखी जाती, तो यह काफी अच्छा option हो सकता था बैटरी वाली साथ से भी, लेकिन फिर भी आप यह नहीं कह सकते के बहुत बुरी है, आप इसको एक justifyable कहाँ सकते हैं, इसके यहाँ पर camera's की बात करें, तो front side पर front shoulder के अंदर हमें 16 Megapixel का camera देखने को मिलता है, जो कि काफी एक अच्छी cell piece हमें provide कर देगा, back side की बात करें, तो back side पर हमें quad camera setup देखने को मिलेगा, जिसके अंदर हमें जो main sensor देखने को मिलेगा, वो हमें 48 Megapixel का देखने को मिलता है, तो यहाँ पर 64 लगा जा सकता था, लेकिन फिर भी यहाँ पर 48 दिया गया है, अभी हमें बिल्कुल इसी वज़े से लगता है, क्योंकि इस अंदर में प्रोसेसर काफी अच्छा दिया गया है, तो जिसकी वज़े से camera इसके अंदर 48 रख दिया गया है, लेकिन फिर भी 48 काफी बुरा नहीं है, आप इससे अच्छी तस्वीरें ले सकते हैं, इसके अलावा थर्ड लेंस हमें पांच मेगे प्रिसकल का देखने को मिलेगी, इसी तरह यहां बात करें फॉर्ट लेंस की, तो वो हमें दो मेगे प्रिसकल का इंपोर्ट लेंस देखने को मिलेगा, तो camera वाली साइट से भी आप इसको average कहा सकते हैं, आप इसको इतना बुरा नहीं कहेंगे, क्योंकि यहां पे हमें decent देखने को मिलते हैं इसके camera's, इस mobile phone की thickness की बात करें, तो इस mobile phone की जो हमें thickness देखने को मिलेगी, वो हमें 8.8 mm देखने को मिलती है, और यहां पे हम बात करें, तो यह हमें 3 colors देखने को मिलेगा, एक हमें interstellar, ग्रेक अंदर देखने को मिलेगा, glacial white और एक हमें aurora blue के अंदर देखने को मिलेगा, और यह 3 color हमें काफ यच्छे देखने को मिलते हैं, आप गो इन 3 colors में कों से पसंद है, इन में से आपको कौन सा अच्छा लगता है नीचे कॉमेंट में ज़रू कताईएगा तो यह थी complete details Redmi Note 9S की तो अब यहाँ पर बात करें मेरे opinions की मेरे documentation की क्या आपको यह mobile phone buy करना चाहिए या नहीं तो यहाँ पर अग मैं कहूंगा कि आप बिल्कुल इसको buy कर सकते हैं लेकिन अगर यह थोड़ा सस्ता launch कर दिया जाता है यानि का 30,000 ग्रेज में तो यह बीस mobile हमें देखने को मिलता है लेकि फिर भी आप इसको buy कर सकते हैं क्योंकि रे-variant भी इसका अच्छा में launch किया गया है और प्रोसेसर के बात करें तो वह भी हमें काफी insane देखने में मिलेगा तो यहाँ आपको जा efficiency है वह भी काफी अच्छी हमें देखने को मिलेगी क्योंकि यह new processor है और 8NM के architecture पर base है तो मेरी तरफ से आप इस mobile phone को बिल्कुल buy कर सकते हैं लेकिन अगर आप आज का wait कर लें क्योंकि आज realme 6 का launch event भी है तो अगर उसको काफी aggressive price के साथ launch किया जाता है यानि का 38,000 या 37 के अंदर इसका जो base variant है वो लाच कर दिया जाए और 39, 40 के करीब इसका जो 6GB, 128 या 8GB वाना launch कर दिया जाए तो वो बहुत ही एक काफी अच्छा option हमें देखने को मिलेगा तो आप इसके बजाए आप realme 6 buy कर सकते हैं तो अगर वो जादा का launch किया जाए तो बिलकुल आपकी ये preferred choice हो सकती है आप जो मुवाल फून बिलकुल buy करें तो मेरी तो opinion यही है कि आप एक दिन wait कर लें और इसका देख लें कि वो क्या price के साथ आता है तो बस देख यह आची वीडियो अगर आपके वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक दरूर करते जाएगा और अगर आप हमाई चानल पर नहीं हो तो चानल को सब्सक्राइब कर देना और साथ ही बैल आइकन को दोबादेना ताकि जब भी कोई ऐसे वीडियो आए आपके पास notification आजाए तो मिलते हैं आप किसी नई वीडियो में तब तक के लिए आलाँ आपज़